हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं द GOD BECOME HUMAN का एपिसोड नंबर 153। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड स्टार्टिंग करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो मैं इसका डेली वीडियो अपलोड करूंगा और लॉन्ग वीडियो अपलोड करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड। ये एपिसोड वहीं से शुरू होता है जहां से इसका पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। यंगचन ने उस बीस्ट पे एक अटैक किया था जिसकी वजह से वहाँ बहुत बड़ा धमाका हुआ था। आगे हमें उस धमाके बाद उस बीस्ट की हालत दिखाई जाती है जो उतनी अच्छी नहीं होती है। वो हंसते हुए यंगचन से कह रहा होता है, यंगचन क्या तुम्हारा यही अल्टीमेट अटैक था? लेकिन दुर्भाग्य से मैंने इसे ब्लॉक कर लिया, अब तुम्हारे पास कोई चांस नहीं है, अब तुम यहीं मरोगे मेरे हाथों से। वो बीस्ट यंगचन से कह ही रहा होता है कि यंगचन उसके पीछे आ जाता है, उससे कहता है बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। यही कहने के साथ वो अपने हाथ में एक लोटस, लोटस का अटैक रेडी कर रहा होता है। आगे यंगचन उस अटैक को जल्दी से उस बीस्ट पे कर देता है। ये देख के वो बीस्ट कहता है, तुम, तुम इतनी जल्दी मेरे पीछे कैसे आ गए, मुझे पता तक नहीं चला, क्या अब तुम्हारे पास कोई टेलीपोर्टेशन स्किल है? ये सुन के यंगचन कहता है, हाँ तुमने सही गेस किया, लेकिन अब इसका कोई फ़ायदा नहीं है, अब तुम यहीं मरोगे मेरे अटैक से। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है वो अटैक उस बीस्ट को लग जाता है जिसकी वजह से वो काफ़ी तेज़ चिल्लाता है, कहता है नहीं मैं तुम्हारे हाथों से यहाँ पे कैसे मर सकता हूँ। वो बीस्ट आगे कुछ कह पाता उससे पहले वहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है और वो असेसिन वहीं पे निपट जाता है। यंगचन उसको देखते हुए कह रहा होता है, मैंने इस ब्लैक रोप असेसिन को तो मार दिया, पर अंडरवर्ल्ड अब इतना ज़्यादा बेवकूफ़ नहीं है कि इतनी जल्दी फिर से कोई असेसिन भेजेगा। आगे निंगचन वहाँ से मुड़ के जाने लगता है और कहता है अब मेरा समय हो गया है इस जगह को छोड़ के जाने का। फिर हमारा सीन चेंज होता है, हमें लिंसू मेडिसिन एसोसिएशन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे कोई कह रहा होता है, वेनर तुम्हारे कहने का मतलब है पैट्रियाज मुँह का इंटेंशन हमें मारने का था, इसकी वजह से यंगचन ने उसे मार दिया। आगे वेनर कहती है, हाँ आपने बिल्कुल सही समझा, हमारे उस रेस्टोरेंट में अचानक बेहोश होने का और कोई कारण नहीं हो सकता है, और पैट्रियाज मू और मास्टर जेंग भी अचानक गायब हो गए, इसका साफ-साफ सेंस बनता है। और मैंने फर्श पे ब्लड गिरा हुआ भी देखा था, वो ब्लड तभी गिरा होगा जब ब्रदर यंगचन ने पैट्रियाज मू और मास्टर जेंग को मारा होगा। इतना सब सुनने के बाद प्रेसिडेंट वांग काफ़ी ज़्यादा आग बबूला हो जाते हुए कहते हैं, वो कमीने बास्टर्ड हमें बैंक्वेट में बुला के मारना चाहते थे, यंगचन ने उन्हें मार के सही किया, वो मरना ही डिजर्व करते थे। आगे वेनर अपने मन में सोच रही होती है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है ब्रदर यंगचन कहाँ गए होंगे, ऐसा क्या ऐसा हो सकता है पैट्रियाज मू और मास्टर जेंग के पीछे और भी काफ़ी सारे हेल्पर्स हो और ब्रदर यंगचन उन्हीं के पीछे गए हुए हो। वेनर ये सब सोच रही होती है कि प्रेसिडेंट वांग और वेनर को कोई पीछे से आवाज़ लगाता है। ये सुन के वेनर पीछे मुड़ के देखती है, कहती है ब्रदर यंगचन तुम वापस आ गए। आगे वेनर यंगचन से पूछती है, ब्रदर यंगचन क्या तुम ठीक हो? ये सुन के यंगचन कहता है, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम्हें चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फिर वेनर जल्दी से यंगचन के पास दौड़ते हुए जाती है, बोलती है ब्रदर यंगचन मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ कि तुम ठीक हो, आप काफ़ी ज़्यादा थक गए होंगे, मैं आपके लिए एक कप टी लेके आती हूँ। आगे यंगचन प्रेसिडेंट वांग से कहते हैं, बाय द वे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ उस टाइम रेस्टोरेंट में क्या हुआ था। ये सुन के प्रेसिडेंट वांग कहते हैं, ब्रदर चैन आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, हमने पहले ही गेस कर लिया उस टाइम रेस्टोरेंट में क्या हुआ होगा, मुझे तो आपका थैंक यू बोलना चाहिए, आपने मेरा और वेनर का जान बचाया है। फिर आगे यंगचन कहता है, प्रेसिडेंट वांग, अच्छा है आपने गेस कर लिया, हम इस बारे में आगे बात नहीं करेंगे, लेकिन मुझे आपसे कोई और बात बारे में बात करना है। मैं कल एल्केमी कॉन्फ्रेंस में जाने वाला हूँ। ये सुन के वेनर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है और उसके हाथ से वो टी का कप भी छूट जाता है। आगे वेनर यंगचेन को देखते हुए अपने मन में सोच होती है, ब्रदर यंग कल यहाँ से छोड़ के जाने वाले हैं। और इसी के साथ हमारा आज का एपिसोड खत्म होता है। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, नहीं आया फिर भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching, bye.